Hello guys, welcome to the channel. आज इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि GIMP में किसी भी इमेज को pencil sketch में कैसे बदलें। शुरू करने से पहले ये बता दूं कि GIMP एक फ्री software है और ये Photoshop का बेस्ट अल्टरनेटिव है। इसे आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे यूज कर सकते हैं। आपके पास विंडो हो, मैक हो या लिनक्स हो, किसी भी प्लेटफॉर्म पे ये फ्रीली अवेलेबल है। तो आपको अगर GIMP को डाउनलोड करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ से क्लिक कीजिए, उसको डाउनलोड कीजिए और आप अपने पीसी या लैपटॉप में उसको इंस्टॉल करिए और यूज़ कीजिए। ये पिक्चर है, इसे ऑलरेडी मैंने ओपन कर रखा है। आपको अगर किसी भी पिक्चर को, अपने इमेज को ओपन करना है तो यहाँ फाइल में जाके ओपन करके जिस लोकेशन पर आपका पिक्चर है वहाँ से आप इसे ओपन कर सकते हैं। इस इमेज को pencil sketch में बहुत आसानी से 5 स्टेप में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो GIMP के इंटरफेस में आप देख सकते हैं कि यहाँ इमेज है जो इसको मैंने ओपन करके रखा है। इस साइड में यहाँ टूल्स दिखते हैं और इधर लेयर्स हैं जिस लेयर्स पे आप काम कर रहे हैं। तो यहाँ लेयर में जाऊँगा, इस पिक्चर पे क्लिक करूँगा और कलर्स में जाएंगे इसको और इसको डिसैचुरेट करेंगे, यानी कलर को हम पहले रिमूव करेंगे। डिफ़ॉल्ट सेटिंग रखते हुए ओके क्लिक कर देंगे। इस पिक्चर का फिर डुप्लीकेट लेयर बनाऊंगा, माउस के राइट बटन को दबाएंगे तो डुप्लीकेट लेयर यहाँ से क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट लेयर बन जाएगा। इसको मैं डबल क्लिक करके रीनेम कर लेता हूँ लेयर 2। इस लेयर पर रहते हुए यहाँ मोड में जाएंगे और मोड में यहाँ पे मैं चेंज करूँगा डॉज। ओके, तो कुछ पिक्चर ऐसे हो जाएगी। लेयर 2 पे रहते हुए कलर्स में जाएंगे, यहाँ से इसको इन्वर्ट कर लेंगे। फिर से हम फिल्टर में जाएंगे, वहाँ पे इसको ब्लर करेंगे थोड़ा, गॉसियन ब्लर। यहाँ से साइज एक्स और साइज वाई को इंक्रीज करेंगे। अभी ये एक्स वाई को उतना ही चेंज करेंगे जिसमें एक हल्का हल्का pencil sketch वाला इफेक्ट आना शुरू हो जाए। ये अभी भी आपको pencil sketch लग रहा होगा, ये ठीक वैसा ही लग रहा है जैसे कि आपने मोबाइल में कोई ऐप डाला हो pencil sketch के लिए, उसमें एक लो क्वालिटी का pencil sketch ऐसे दिखता है। अब ये बॉटम वाला लेयर है, इसका एक और डुप्लीकेट कॉपी बनाएंगे, डुप्लीकेट लेयर, और इस लेयर का रीनेम करेंगे हम लेयर 3 और हम इसे टॉप में ले जाएंगे। लेयर नंबर 3 पे रहते हुए हम जाएंगे फिल्टर और एज डिटेक्ट और नियॉन। ठीक है, यहाँ हमारे पास रेडियस 5 है और इंटेंसिटी 0 है, एज it is रखेंगे इसको, ओके क्लिक कर देंगे। फिर जाएंगे कलर में और इसको इन्वर्ट कर देंगे। मोड में जाएंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बेटर pencil sketch का शेप आ गया है, बट इसको थोड़ा और रिफाइन करेंगे। कलर्स में जाएंगे और लेवल्स क्लिक करेंगे, ये लेवल्स ओपन होगा और इसमें ब्लैक वाले पार्ट को और थोड़ा ब्लैक करेंगे। यहाँ देखिए थोड़ा ब्लैक ब्लैक ऐसे इतने पॉइंट तक जाएंगे जहाँ पर हमें कुछ पेंसिल के शेड्स यहाँ फेस पे दिखने लगे। ये देखिए एक परफेक्ट pencil sketch आपका इमेज से कन्वर्ट हो जाएगा। ये pencil sketch कंप्लीट हो जाने के बाद अगर इसको आप JPG या PNG में एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो यहाँ फाइल में जाएं, एक्सपोर्ट एज ऑप्शन है, इसको क्लिक करेंगे और जो भी ऑप्शन आपको चाहिए, JPG या PNG चाहिए, उसमें फोटो को एक्सपोर्ट कर दे लोकेशन चूज करके। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।